आज हम बनाने जा रहे हैं काजू राइस जो बहुत ही मज़ेका बना है और बनाना तो बहुत ही आसान है आप इसे जरूर ट्राइक करें और मुझे फीड़बैक दें तो चलिए देखते हैं इसका बनाने का तरीका एक कीजी बास्मती राइस आप यहाँ पर कोई भी राइस ले सकते हैं इसे अच्छे से वाश कर ले और आदे घंटे के लिए भीगने रखते बरतन को मीडियम हीट पर गरम करें इसमें वन फोथ कप घी डाल दे और चार टेबल स्पून ओईल आप चाहे तो ओईल को स्किप क कर ले सिर्फ घी में भी बना सकते हैं जैसे हलका सा घी गरम हो जाए इसमें 15-20 काजू 15-20 बदाम डाल दे और इसका हलका सा कलर चेंज होने तक इसे फ्राइ कर ले काजू बदाम यहाँ पर हलकी से कलर चेंज कर चुके हैं अब इसे निकाल कर अलग रखते थोड़े से बद कर ले 30 सेकेंड के बाद इसमें 4 टेबल स्पून दही डाल दे और इसे भी 2 मनिट के लिए अच्छे से पका ले दही को पकते हुए 2 मनिट हो चुके हैं अब हम इसमें पानी डाल देंगे जितनी चावल आपके हैं उससे 2 गलास एक्स्रा पानी डाल दे अगर आपने 4 गलास चावल लिये हैं तो 6 गलास पानी ले ले नमक डाल दे हजबे जरूरत 4 हरी मिट्च 2 टेबल स्पून बारी कटावा धनिया और 2 टेबल स्पून बारी कटावा पुदीना इसे अच्छे से मिक्स कर ले और इसे ढख कर एक बॉयल आने दे ग्यास का फ्लेम यहाँ पर मीडिय पानी यहाँ पर सूख चुका है अब हम इसमें फ्राय केवे काजू और बदाम डाल देंगे थोड़े से थोड़े से बचा कर रखेंगे गार्निश के लिए इसे गिले कपड़े से या फिर फॉयल से ठक दे और इसे लो फ्लेम पर 10 मिनिट के लिए दम दे दे 10 मिनिट के ब काजू राइस बन कर तयार है आप इसे जरूर ट्राइक करें और मुझे फीडबैक दें अगर यह आज की रेसिपी आपको अच्छे लगे तो इसे लाइक शेर और सस्क्राइब करें तो चलिए अगले रेसिपी में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफेज